हेलो प्यारे बच्चों, मेरे यूट्यूब चैनल में एक बार फिर आपका स्वागत है। आज हम करेंगे कक्षा आठवीं गणित की प्रश्नावली 6.1 की प्रश्न संख्या 2 से। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर दीजिए सब्सक्राइब और शुरू हो जाइए मेरे साथ एक नई वीडियो के लिए।
प्रश्नावली 6.1 प्रश्न संख्या 2 को पढ़ते हैं। निम्नलिखित संख्याएं स्पष्ट रूप से पूर्ण वर्ग संख्याएं नहीं हैं, इसका कारण दीजिए। हमें यहाँ पर संख्याएं दी हुई हैं और ये कहा गया है कि ये संख्याएं पूर्ण वर्ग संख्या नहीं हैं। हमें दिया हुआ है कि ये पूर्ण वर्ग संख्याएं नहीं हैं। कारण बताना हमें कि ये पूर्ण वर्ग संख्याएं क्यों नहीं हैं, किस वजह से ये पूर्ण वर्ग संख्याएं नहीं हैं। तो बच्चों पहले ही समझें कि पूर्ण वर्ग संख्याएं क्या होती हैं। ऐसी संख्याएं पूर्ण वर्ग संख्याएं होंगी जिनका पूरा पूरा वर्गमूल निकल जाए, जिनका पूरा पूरा वर्गमूल निकल जाए, यानी इनका हम जब वर्गमूल करें तो वो क्या है, कोई भी एक पूर्ण संख्या है। जैसे हमारे पास संख्या है एक, चार, नौ, सोलह, पच्चीस का वर्ग एक। अब एक क्या यहाँ पर एक पूर्ण वर्ग संख्या है, क्योंकि एक का वर्गमूल क्या होगा, एक। इसी प्रकार हमने लिया दो का वर्ग, दो का वर्ग क्या होता है, दो गुणा दो चार। अब चार भी क्या है, चार भी एक पूर्ण वर्ग संख्या है। क्यों? क्योंकि चार है वो दो का वर्ग है। इसी प्रकार है नौ, तीन का वर्ग क्या होता है, नौ, तो नौ भी एक पूर्ण वर्ग संख्या है। क्यों? क्योंकि नौ का पूरा पूरा वर्ग मूल निकल जाता है, नौ है वो तीन का वर्ग है। इसी प्रकार है पाँच का वर्ग पच्चीस, पच्चीस भी एक पूर्ण वर्ग संख्या है। जब हम पच्चीस का वर्गमूल निकालेंगे तो वो कितना आएगा, पाँच, पूरा पूरा इसका वर्गमूल निकल जाता है। छः का वर्ग करेंगे छत्तीस, छत्तीस भी एक पूर्ण वर्ग संख्या है। इसी प्रकार हम करते हैं नौ का वर्ग, नौ का वर्ग आएगा हमारे पास नौ गुणा नौ इक्यासी, वो भी एक पूर्ण वर्ग संख्या है। दस का वर्ग आएगा दस गुणा दस सौ, वो भी एक पूर्ण वर्ग संख्या है। और ये जितनी भी संख्याएं लिखी हैं मैंने एक, चार, नौ, सोलह, पच्चीस, छत्तीस, उनचास, चौंसठ, इक्यासी, सौ, ये सब संख्याएं क्या हैं, पूर्ण वर्ग संख्याएं हैं। सभी क्या हैं, ये पूर्ण वर्ग संख्याएं। क्यों? ये संख्याएं किसी न किसी का वर्ग हैं। तो जो संख्याएं किसी न किसी संख्या का वर्ग हों वो सब क्या कहलाएंगी, पूर्ण वर्ग संख्याएं।
वे संख्याएं जिनके वर्गमूल भी एक पूर्ण संख्या हो वे कहलाएंगी पूर्ण वर्ग संख्याएं।
अब यहाँ पर ये देखो आप, ये जितनी भी पूर्ण वर्ग संख्याएं हैं इन सब संख्याओं में इकाई का अंक क्या है, जीरो है, एक है। मैं लिख देता हूँ यहाँ पर, इन सब संख्याओं में जो इकाई अंक हैं वो हमारे पास क्या हैं, जीरो है, देखिए यहाँ पर एक है, इसके बाद दो नहीं है, तीन भी नहीं है, चार है, चार के बाद पाँच है, छः है, सात नहीं है, फिर आठ है, आठ भी नहीं है, छः के बाद क्या है, सिर्फ नौ है। तो यहाँ पर हमारे पास जितनी भी ये पूर्ण वर्ग संख्याएं हैं इन सब में इकाई का अंक या तो जीरो है या एक है या चार है या पाँच या छः या नौ। किसी के अंदर भी इकाई का अंक दो नहीं है, तीन नहीं है, सात नहीं है और आठ नहीं है। तो आपने बस इसी बात को ध्यान रखना है कि वो संख्या पूर्ण वर्ग संख्या होगी जिस संख्या में इकाई का अंक जीरो है, एक है, चार है, पाँच है, छः या नौ है। अगर इसके अलावा किसी भी संख्या में इकाई का अंक दो है, तीन है, सात है या आठ है तो वो संख्या पूर्ण वर्ग संख्या नहीं होगी। जीरो के केस में आपको ये ध्यान रखना है, अगर जीरो की संख्या सम है, यानी जीरो किसी संख्या के अंत में अगर जीरो दो बार है, चार बार है या छः बार है, जीरो है वो सम बार है, यानी दो बार, चार बार या छः बार इस तरह से, तो वो पूर्ण वर्ग संख्या होगी। और अगर जीरो है वो विषम बार है, यानी जीरो अंत में है एक बार, तीन बार या पाँच बार इस तरह से, तो वो फिर पूर्ण वर्ग संख्या नहीं होगी। ये भी आपने ध्यान रखना है इसके अंदर। तो इसका ये नियम है, जिस संख्या में इकाई का अंक जीरो, एक, चार, पाँच, छः या नौ है वो संख्या पूर्ण वर्ग संख्या होगी। और जिस संख्या में इकाई का अंक दो है, तीन है, सात या आठ है वो संख्या पूर्ण वर्ग संख्या नहीं होगी। और जीरो है, अगर वो जीरो समबार है, दो बार, चार बार, छः बार, तो पूर्ण वर्ग संख्या होगी। और जीरो अगर एक बार है या तीन बार है या पाँच बार विषम बार है तो वो संख्या पूर्ण वर्ग संख्या नहीं होगी। सम वो होता है जो दो से भाग हो और विषम वो होता है जो दो से भाग ना हो। तो आइए प्रश्न संख्या दो को करते हैं। फर्स्ट पार्ट है एक हज़ार सत्तावन। अब ये पूर्ण वर्ग संख्या नहीं है, कारण बताना है। तो बच्चों देखो एक हज़ार सत्तावन में इकाई का अंक कितना है? इकाई का अंक है सात। और मैंने कहा था जिस भी संख्या में इकाई का अंक दो हो, तीन हो, सात या आठ हो, वो संख्या पूर्ण वर्ग संख्या नहीं होती। तो यहाँ पर लिखेंगे हम, इसलिए यह पूर्ण वर्ग संख्या नहीं होगी। ये इसका कारण हो जाएगा। दूसरा पार्ट है तेईस हज़ार चार सौ तिरपन। यहाँ पर इस संख्या में इकाई का अंक कितना है? तीन। यहाँ लिख देंगे इकाई अंक तीन है, इसलिए पूर्ण वर्ग संख्या नहीं है। सात हज़ार नौ सौ अट्ठाईस, इसके अंदर भी इकाई का अंक कितना है? आठ, तो यह भी पूर्ण वर्ग संख्या नहीं होगी। यही कहानी इसके अंदर लिख देंगे हम। फिर है दो लाख बाईस हज़ार दो सौ बाईस, यहाँ पर क्या है इकाई का अंक, इस संख्या में इकाई अंक कितना है? दो है, तो इकाई अंक दो है तो ये भी पूर्ण वर्ग संख्या नहीं होगी। चौंसठ हज़ार, अब यहाँ पर जीरो है वो तीन बार है, तीन यानी कि विषम बार, जीरो कितनी बार है? तीन बार, विषम बार है, तो ये पूर्ण वर्ग संख्या नहीं होगी, इसलिए पूर्ण वर्ग संख्या नहीं है। नवासी हज़ार सात सौ बाईस, फिर है दो लाख बाईस हज़ार। अब दो लाख बाईस हज़ार में जीरो कितनी बार है? जीरो है तीन बार, विषम बार, तो ये भी पूर्ण वर्ग संख्या नहीं होगी, जीरो, क्योंकि अगर यहाँ पर जीरो दो बार होती या चार बार तो पूर्ण वर्ग संख्या हो जाती। पाँच लाख पाँच हज़ार पचास, यहाँ पर देखो जीरो है वो अंत में, तो लास्ट में जीरो देखना हमें, यहाँ लास्ट में जो जीरो हो सिर्फ एक बार है यानी विषम बार है, तो ये भी पूर्ण वर्ग संख्या नहीं होगी, इसलिए पूर्ण वर्ग संख्या नहीं होगी। तो बच्चों आपने सिर्फ यहाँ पर यही ध्यान रखना है कि जिस भी संख्या में इकाई का अंक दो है, तीन है, सात है या आठ है, वो संख्या पूर्ण वर्ग संख्या नहीं होगी। और जिस संख्या में इकाई का अंक जीरो है, एक है, चार है, पाँच है, छः या नौ है, तो वो संख्या पूर्ण वर्ग संख्या हो सकती है।